Hi, good morning everyone. सभी अच्छे हैं? अच्छा, आज जो हम लोग चर्चा करेंगे वो है डर। क्या है? डर। डर, फियर। आपको पता है इस दुनिया में हर व्यक्ति को किसी न किसी चीज से डर लगता है। ये जो हमारा डर है ये हमें कहां लेकर जाता और हमें मिलता क्या है, हम क्या खोते हैं, हम क्या पाते हैं, और इस डर की वजह से हम अपने लक्ष्य से कितनी दूर चले जाते और इस डर की वजह से हम अपने आप को कैसे खो देते हैं, हम किस प्रकार लोगों से दूर चले जाते, किस प्रकार हम अपने विश्वास से दूर चले जाते, किस प्रकार हम खुद से दूर चले जाते, हम किस प्रकार गुमनामी की जिंदगी जीने लगते, ये डर, डर की वजह से। ठीक है, अगर आप डर को पालते हैं, अगर हम डर को पालते हैं तो डर खाता क्या है? डर हमारा सब कुछ खा लेता, हमारी चेतना खा लेता, डर हमारी हिम्मत को खा लेता, डर हमारे सपनों को खा लेता, डर हमारे आत्मविश्वास को खा लेता, डर हमारी मेहनत को खा लेता, डर हमारे जुनून को खा लेता, और खाता तो सब कुछ है। डर तो हमारा हर कुछ खा लेता, सब कुछ खा लेता, और देता क्या है बदले में? कुछ नहीं। देखिए, ध्यान दीजिए, अगर आप डर को पाल के रखते हैं तो डर हमारा खाता तो सब कुछ, लेकिन देता कुछ नहीं है हमें, देता कुछ नहीं है। डर को मत पालिए, क्योंकि आप डर को पाल रहे हैं ना तो आपको मिलेगा तो कुछ नहीं, लेकिन ये खा लेगा आपका सब कुछ, बचेगा कुछ नहीं आपके पास। तो अब डर को हमें नहीं पालना है। क्लियर? डर पालतू नहीं, डर फालतू है, इसलिए उसे पालना नहीं है। हम किसी चीज से क्यों डरते? हम किसी चीज से क्यों डरते हैं, है ना? आ, क्यों डर जाते हैं? हम सभी तब तक किसी चीज से डरते हैं जब तक हम उससे अनजान होते हैं। मान लीजिए कि आपको अंग्रेजी नहीं आ रही और आपको अंग्रेजी बोलना है, लिखना है, तो आप तो डरेंगे। किसी ने आपसे अंग्रेजी में बात करने की कोशिश की तो आपको डर लगेगा। क्यों? क्योंकि आप अंग्रेजी से अनजान हैं, है ना? हम तब तक किसी चीज से डरते हैं जब तक उससे अनजान होते हैं, अनजान होते हैं, अनअवेयर होते हैं। जिस पल हम उस वस्तु के बारे में, जिस पल हम उस चीज के बारे में जान लेते हैं, डर स्वतः खत्म हो जाता है। सिंपल सी बात है। हम तब तक किसी चीज से डरते हैं जब तक उससे अनजान होते हैं। जिस पल हम उस चीज को जान लेते हैं, डर स्वतः खत्म हो जाता है। बात समझ में आ रही है ना? अब तो डरना नहीं है। जिस चीज से डर लगता है उसको जान लो, डर खत्म। जिस चीज से डर लगता है उसके करीब जाएंगे, जिस चीज से डर लगता उसको जानने की कोशिश करेंगे।
दिन में हम कहीं भी जाते हैं तो मुझे डर नहीं लगता है। उसी जगह पर रात में जाने से हमें डर क्यों लगता है सर?
अच्छा, दिन में जहां जाने से आप नहीं डरते, रात में वहां जाने से आपको डर लगता। अच्छी बात है, वेरी गुड। बहुत सारे लोगों को लगता है रात में डर। आप मुझे बताइए, आंखें बंद कीजिए तो आंखें बंद करने से क्या आता? अंधेरा। तो जब आप सोते हैं, आप अपनी आंखें बंद करते हैं, आंखें खोल के सोते हैं? तो हर कोई आंखें बंद करके सोता। तो अगर अंधेरे से डर लगता तो आंख बंद करते ही लोग चिल्लाने लगते। आंख बंद करने से हमें क्या महसूस होता? अंधेरा। तो क्या आंख बंद करने के बाद हर व्यक्ति चिल्लाता है? अगर अंधेरे से डर लगता तो? आपने कहा ना आपको अंधेरे से डर लगता, यानी अंधेरी जगह पे जाने में, रात में वैसी जगहों पे जाने में डर लगता। ऐसा क्यों है? क्योंकि हम अंधेरे से डरते हैं। अंधेरा क्या है? जहां रोशनी नहीं वह अंधेरा है। जिस जगह पे दिन में जाने से हम नहीं डरते, उस जगह में रात में जाने से हमें डर लगता। ऐसा क्यों? क्योंकि हम अंधेरे से डरते हैं। और अंधेरे से हम क्यों डरेंगे? हम आंखें बंद करते हैं तो अंधेरा आता, कहां डरते हैं हम? ये हमारा वहम है। अंधेरा इसलिए हमें थोड़ा अजीब लगता क्योंकि अंधेरे में हम हर वस्तु को, हर स्थान को, हर जगह को उतने अच्छे से नहीं महसूस कर पाते, नहीं देख पाते जितना हम दिन के उजाले में देखते हैं। तो अंधेरे से हम क्यों डरें? इसलिए क्योंकि अंधेरा हमें सही छवि नहीं दिखाता, अंधेरा हमें उस किसी भी वस्तु के पूरी स्वरूप को नहीं दिखाता, उनके पूरे रूप को नहीं दिखाता, पूरे आकार को नहीं दिखाता, इसलिए वह वस्तु हमें विकृत दिखती है, विकृति हमें दिखती है, इसलिए हमें डर लगता है। तो आपको यह सोचना है जो मेरे लिए दिन में है वही मेरे लिए रात में है। हर चीज में सुंदरता को पाने की कोशिश करो, हर वस्तु में सुंदरता देखो, हर वस्तु में अच्छाई देखो, हर व्यक्ति में अच्छाई देखो, हर माहौल में अच्छाई देखो। अगर आपने ऐसा करना शुरू कर दिया, हर वस्तु में अगर आप अच्छाई देखने की कोशिश कर रहे हैं तो आपको डर नहीं लगेगा। हर व्यक्ति में अगर आपने उनकी अच्छाइयों को देखना शुरू कर दिया तो आपको अपने आप डर नहीं लगेगा, आप उनके करीब जाओगे। हर स्थिति की अच्छाइयों को अगर आपने लेना शुरू कर दिया तो आपको ना स्थिति से डर लगेगा, ना माहौल से डर लगेगा, ना वस्तु से डर लगेगा, ना व्यक्ति से डर लगेगा, किसी से डर नहीं लगेगा। हम हमेशा उनकी बुराइयों को और उनके कष्ट, यानी उसके द्वारा मिलने वाले कष्ट और उनके द्वारा मिलने वाले तकलीफों के बारे में ज्यादा सोचने लगते हैं, इसलिए हमें उससे डर लगता। जब आप गुलाब का फूल तोड़ने जाते हैं, कांटों पे ध्यान नहीं होता, आप फूल तोड़ लेते हैं। जब आपका ध्यान कांटों पे चला जाता तो मन विचलित होता है, डर जाते हैं कि कहीं कांटे ना चुभ जाए। तो हमें अच्छाइयों की तरफ देखना है, हमें हर वस्तु से अच्छाई को लेना है, हमें हर व्यक्ति से अच्छाई को लेना है, हर माहौल से अच्छाई को लेना है, तो डर आपको अपने आप नहीं लगेगा। यानी तब आपको डर नहीं लगेगा और आप निडर होकर किसी भी वस्तु का उपयोग कर सकते हैं, किसी भी व्यक्ति से मिल सकते हैं, किसी भी माहौल में जा सकते हैं और आपको डर नहीं लगेगा। तो अब लगता है कि डर लगेगा आपको? नहीं लगेगा ना? किसी को नहीं लगेगा? कंफर्म? चीयर, नो डर, नो फियर, ओके। और मस्त जीना है ना, निडर होकर। कैसे? निडर होकर। फिर हम लोग अगली बार मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद एवरीवन।